Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CSIR Central Institute of Mining and Fuel Research Dhanbad की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के बारे में और आप यहां पर कैसे इसको आवेदन कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान की जो ये Notification है, इसमें जो भी आपकी पोस्ट निकाली गई है ये आपके टेम्परेरी बेसिस पर रहेंगी और यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो आपके इंटरव्यू बेस पर किया जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं पद नाम जो है, यहाँ पर जो पोस्ट नेम है वो है प्रोजेक्ट असिस्टेंट लेवल फर्स्ट। यहाँ पर चार वैकेंसीज हैं जिसमें फ्रेंड्स आपका मंथली स्टीपेंड जो है वो बीस हजार रुपये महीना आपका रहेगा। अब यहाँ पर जिस प्रोजेक्ट के अंदर आप काम करेंगे वो आपको डिटेल यहाँ दी गई है। अब यहाँ पर देखिए तीन पोस्ट है आपके डिप्लोमा इन माइनिंग इंजीनियरिंग या फिर three year bachelor degree of honours in geology. एक पोस्ट आपकी यहाँ पर रहेगी बीएससी इन केमिस्ट्री या एग्रीकल्चर या एनवायरमेंट एक्सपीरियंस या साइंस में, और यहाँ पर फ्रेंड्स एक साल का एक्सपीरियंस आपसे मांगा है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड पोस्ट है प्रोजेक्ट असिस्टेंट लेवल टू। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका मंथली स्टीपेंड रहेगा इकतीस हजार रुपये और सीट रहेंगी यहाँ पर आठ। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो वैकेंसीज है इनकी बात कर लेते हैं तो यहाँ पर पांच वैकेंसीज जो हैं इसमें फ्रेंड्स बीई या बीटेक आपके पास माइनिंग में, सिविल में या कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपके पास होनी चाहिए, या फिर आपके पास एमएससी या एमएससी टेक्नोलॉजी में होनी चाहिए जियोलॉजी या फिर अप्लाइड जियोलॉजी। इसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया है, अगर आपके पास है अच्छी बात है, नहीं है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद दो पोस्ट आपकी रहेंगी बीटेक या BE in electronics and communication या फिर इंटरमीडिएशन या फिर कंप्यूटर साइंस के साथ, या फिर आपने मास्टर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन किया हुआ है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आप गेट क्वालिफाइड है तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट यहाँ मिल जाएगा। इसके अलावा एक पोस्ट यहाँ पर रहेगी एमएससी आपके पास होनी चाहिए जियो इन्फॉर्मेटिक्स या फिर एनवायरमेंटल साइंस में, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद जो पोस्ट है वो है आपके यहाँ पर प्रोजेक्ट असिस्टेंट लेवल थ्री की पोस्ट, जहाँ पर तीन वैकेंसीज आपकी रहेंगी। और यहाँ पर देखिए दो वैकेंसीज हैं आपकी बीई या बीटेक आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में या फिर एमएससी या एमएससी एमटेक आपके पास जो है जियोलॉजी में या फिर अप्लाइड जियोलॉजी में या जियो फिजिक्स में आपके पास होनी चाहिए, और दो साल का मैंडेटरी एक्सपीरियंस आपसे यहाँ मांगा गया है। इसके बाद है एक पोस्ट जो कि एम ई एम टेक आपके पास होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस या फिर कम्युनिकेशन में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर आपके पास बीई बीटेक होनी चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, और या फिर master in computer application with two year experience आपके पास होना जरूरी है। एक पोस्ट आपकी यहाँ रहेगी M E M tech in mechanical engineering या फिर BE BTech in mechanical engineering और दो साल का एक्सपीरियंस। अब ये फ्रेंड्स अगर आप यहाँ क्वालिफाइड करते हैं आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, और जो भी इसका इंटरव्यू स्थान है वहां पर आपको आपके डॉक्यूमेंट्स, आपके एक्सपीरियंस की जो डिटेल्स है वो लेके आपको जानी होगी। प्लेस ऑफ इंटरव्यू आपका CSIR CIMFR Barwa road campus Dhanbad Jharkhand रहेगा, और इसकी जो तिथि या डेट है वो बाद में आपको इसकी वेबसाइट पर या अभ्यर्थी के ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाएगा।
अब जो फॉर्म है ये आपको बंद लिफाफे के ऊपर विज्ञापन संख्या, विषय जैसे आप यहाँ पर देखने को मिलेगा वो आपको विषय लिखनी है और उसके बाद आपको इसको सेंड कर देना है। अब आपको किस एड्रेस पे करना है उसकी जानकारी आपको दी गई है। लास्ट इसकी जो है इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस रहेगी, तब तक आप इस फॉर्म को फिल करके सेंड कर सकते हैं। आपका जो एज क्राइटेरिया रहेगा वो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, जो आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट फर्स्ट है, लेवल फर्स्ट है, उसके लिए मैक्सिमम पचास साल है। इसके बाद पैंतीस साल रहेगी टू के लिए और पैंतीस साल ही रहेगी थ्री के लिए। इसके बाद यहाँ पर आपको देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट सेंड करने हैं, कैसे इसको सेंड करना है, क्या क्या डिटेल्स आपको सेंड करनी होगी, इसकी जानकारी आपको इस सेक्शन में दी गई है। अभी ध्यान रखिएगा इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस तक आपको विद पोस्ट ये सेंड करना है। आपको आपकी पासपोर्ट साइज फोटो सेंड करनी है, आपकी शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र सेंड करना है, अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको सेंड करना है, आपके जो भी डिटेल्स हैं जो आप एप्लीकेशन फॉर्म पर लिखेंगे वो सभी आपको इंक्लोज करने होंगे और आपको यहाँ पर list of enclosure of photocopies to be attach with the application form, तो ये फ्रेंड्स आपको वहां पर सेंड करना होगा। अब यहां पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, आपको अपनी फोटो लगानी है। यहां पर विज्ञापन संख्या आपको दी गई है कि इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपका नाम क्या है, फादर नेम क्या है, जेंडर क्या है, category, address, Aadhaar number, mail ID, mobile number, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस डिटेल, वो सभी आप यहां पर बता सकते हैं। इसके बाद आपको साइन करना है और उसके बाद इस वाले फॉर्म को जो आपको मैंने दिखाया है इसका प्रिंट आउट और साथ में जो भी अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स हैं आपके पास, जो भी आपने देखे हैं यहाँ पर लिस्ट दी गई है, ये आपको सेंड करने हैं दिए गए एड्रेस पर इकतीस तारीख से पहले। और ये जो Notification है या फिर जो ये फॉर्म है या Eligibility Criteria है वो सभी डिटेल आप चेक कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर जॉब रास्ता डॉट कॉम का लिंक मिल जाएगा, वहां पर डिटेल को चेक कीजिए। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप इसमें ऑफलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो में शॉर्ट में हमने बात की CSIR Central Institute of Mining and Fuel Research की वैकेंसी के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.